परमेश्वर की बड़े नाम की महिमा हो। परमेश्वर ने एक और अवसर हमारे जीवन में दिया है कि प्रभात मनन में आकर प्रभु का वचन से कुछ बातें मनन करने के लिए। पिछले दिनों में हम आ, सबको प्रभु यीशु मसीह के मीठे और पवित्र नाम से जय मसीह की। पिछले दिनों में हम उत्पत्ति की किताब पैंतीस अध्याय से कुछ बातें मनन करके आ रहा था। आ, उसका नौवे से लेकर पंद्रह तक हम देख सकता है कि परमेश्वर डायरेक्ट सीधे याकूब से बात कर रहा है। वो जब वो बेथेल में आया, परमेश्वर का वचन में वो जब आया, उसी टाइम ऐसी बात कर रहा है। ये बात को हम इधर देख रहा है। उसी में हम देख सकते हैं कि उसने बात करके परमेश्वर ने स्वर्ग की ओर चढ़ गया है, चले गया है। उसके बाद क्या किया है वो हम पंद्रह, चौदह और पंद्रह पद में हम देख सकता है। चौदह पद में बहुत बड़ा एक इम्पोर्टेंट एक पद है, वो, वो उधर लिखा है उत्पत्ति की किताब पैंतीस अध्याय उसका चौदह बाई फोर्टीन। और जिस स्थान में परमेश्वर ने याकूब से बातें की, जिस स्थान में परमेश्वर ने याकूब से बातें की, हम जानते हैं कि परमेश्वर स्वर्ग से उधर के आया। तेरह पद में वही देखा, उसने बात करने के बाद ऊपर चढ़ गया। उसका मतलब स्वर्ग से आकर याकूब से बातें कर रहे। याकूब ने अभी पूर्ण रीति से याकूब का जीवन में एक बदलावट लाया जब उसने परमेश्वर उनसे बात किया है। उसी स्थान में परमेश्वर ने याकूब से जिस स्थान में बातें की, वहां याकूब ने पत्थर का एक खंभा खड़ा किया और उस पर अर्घ देकर तेल डाल दिया है। देख उधर एक हम देख सकता है कि एक भेली, एक पानी भेली उधर हम देख सकता है। उसने वो अर्घ देकर तेल डाल दिया, एक पत्थर खड़ा कर दिया है, एक निशाना है। परमेश्वर का वचन में हम अलग अलग जगहों में हम देख सकता है कि ऐसी पत्थर का खंभा अलग अलग जगहों में हम देख सकता है। जब याकूब पद्दनराम की ओर जा रहा था, उसी टाइम इधर ये बेथेल में उसने एक खंबा खड़ा कर दिया। अभी एक खंबा खड़ा कर रहा है। हम हम देख सकता है कि जब इस्राएली लोग मिस्र में आकर कनान की ओर जाने के लिए योर्दान नदी का पानी आर पार हो गया है। उसी में से जाने के टाइम उधर भी हम देख सकते हैं कि एक पत्थर का खंबा, क्यों ये पत्थर का खंबा लगाता है? ये हमेशा याद रखने के लिए। परमेश्वर ने ऐसी ऐसी कामें, ऐसी ऐसी बातें मेरे साथ किया है, वो याद करने के लिए एक पत्थर का खंबा हमारे जीवन में बहुत जरूरी है। प्रिय भाइयों बहनों, आज हम पत्थर उठा के ऐसा खंबा नहीं बनाता है, परंतु हमारा हृदय के अंदर ऐसी एक खंबा होना चाहिए। हमेशा हम उसी को याद करना चाहिए, परमेश्वर ने मेरे जीवन में ऐसा किया है। इधर भी अब्राहम, सॉरी, याकूब वही कर रहा है, पत्थर के एक खंभा कर खड़ा कर दिया है, उसी के ऊपर उसने क्या किया है, एक बलि चढ़ा रखा है, बलि चढ़ा रखा है। ए, उसी ने बलि चढ़ाकर परमेश्वर को महिमा कर रहा है। एक कितना एक अच्छी बात है, इधर हम देख सकता है। हम परमेश्वर का वचन में अलग-अलग जगहों में हम देख सकता है कि ये ड्रिंक ऑफरिंग, पानी या बलि चढ़ा रहा है। निर्गमन की किताब उनतीस अध्याय उसका चालीस और इकतालीस पद में, और लेवीय व्यवस्था तेईस की तेरह में, और गिनती की किताब पंद्रह अध्याय पाँच से सात पद में ये बलि के बारे में, ये पानीय बलि के बारे में वो उधर क्लियर लिखा हुआ है। उसके ये परमेश्वर को हम हमारा हृदय उसी के सामने दे रहा है, ये हमको बताता है परमेश्वर के लिए एक बलि चढ़ा रहा है। इधर भी हम देख सकता है कि याकूब ने भी एक बलि परमेश्वर के लिए चढ़ाया, उसी ने बहुत सब याद करके हुए उसी को धन्यवाद किया है। प्रिय भाइयों बहनों, हमारे जीवन में भी ऐसी एक धन्यवाद की अनुभव हमारे जीवन में होना बहुत जरूरी है, होना बहुत जरूरी है। परमेश्वर हमको सहायता करे, ऐसी एक बलि हमारे ऊपर परमेश्वर के लिए हम चढ़ाए, ऐसी परमेश्वर हमको सहायता करे, ये परमेश्वर हमसे चाहता है। प्रिय भाइयों बहनों, हम हमारा जीवन को एक बलि के द्वारा परमेश्वर की महिमा के लिए हम यूज करें, ये परमेश्वर हमसे चाहता है। याकूब के जीवन में, सॉरी, पौलुस के जीवन में हम ये बात को हम देख सकता है, उसी ने भी अपना शरीर को उसने बलि रूपी के हिसाब से दे दिया है। फिलिपियों की किताब दो अध्याय उसका सत्रहवां पद में हम देख सकते हैं कि ऐसे लिखा है, उसी ने अपना जीवन को बलि के रूप में दे दिया है। दूसरे के कामों के लिए उसने अपने जीवन को बलिदान किया है।
हमारा जीवन परमेश्वर के लिए, परमेश्वर का महिमा के लिए यूज करना ये परमेश्वर हमसे चाहता है। सत्रह पद में फिलिपियों की पत्री दो अध्याय सत्रह पद में लिखा है, और यदि मुझे तुम्हारे विश्वास के बलिदान और सेवा के साथ अपना लहू भी बहाना पड़े तो भी मैं आनंदित हूँ और तुम सबके साथ आनंद करता हूँ। देख, उनके लिए मैं कुछ काम कर रहा है, वो उनका विश्वास के लिए, उनका उद्धार के लिए <clears throat> मैं काम कर रहा है। वो क्या है? परमेश्वर के लिए एक बलि है। प्रिय भाइयों बहनों, कितना एक बहुत बड़ी बात इधर हम देख सकता है। उसी का जीवन उसने बलिदान चढ़ाया है। कितना एक अच्छी बात है। उसने दूसरों के लिए कुछ काम कर रहा है, विश्वास में आगे बढ़ाना है, ये सब उसी को, उसी के बारे में आ, आ, दिखाता है। ये कितना एक बहुत बड़ी एक बात को हम <clears throat> इधर देख सकता है। उनका जीवन खत्म हो गया, उसी टाइम हम देख सकता है कि पौलोस क्या बता रहा है। पौलोस दूसरा तिमोथी चार अध्याय उसका छठवें पद में, चार अध्याय उसका छठवें पद में लिखा है, क्योंकि अब मैं अर्ध की नाई उठे उंडेला जाता हूँ और मेरे कुछ का समय आ पहुंच गया है। देख, इधर भी वो एक बलि के बारे में दिखा रहा है, उसने अपना बलि चढ़ाया है। प्रिय भाइयों बहनों, परमेश्वर को हम धन्यवाद करें। उसी जगह को उसने बथेल डाला है। बथेल, परमेश्वर ने उनके आमने सामने आ गया है, परमेश्वर उनसे बात किया है। वो तेरहवें पद में देखा है, उनसे बात करने के बाद उसने ऊपर चढ़ गया है। उसका मतलब स्वर्ग से उतर कर नीचे आया, उनसे बात किया है। बथेल का अनुभव, प्रिय भाइयों बहनों, हमारा जीवन में भी एक बथेल का अनुभव बहुत जरूरी है। कई घर के सामने हम देख सकता है कि बथेल बड़ा अक्षर में लिख रखा है, परंतु अंदर बथेल का अनुभव है नहीं है, परमेश्वर है नहीं है, शैतान रह रहा है। ऐसी एक स्थिति आजकल हम देख सकता है। प्रिय भाइयों बहनों, हमारे घर पे, हमारा कलीसिया में हम कहाँ कहाँ काम करता है, हम क्या सेवा करता है, उसी में सब में एक बथेल का अनुभव हमारे जीवन में आने के लिए, एक, आ, आ, एक बलि चढ़ाने का अनुभव हमारे जीवन में इस वचन के द्वारा होने के लिए परमेश्वर हमको सहायता करे, उसके बड़े नाम की महिमा हो।